देखिए लेटेस्ट एपिसोड्स बिल्कुल एड फ्री।
हैदर, हैदर रुक जाइए, आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। अगर ये निकाह हो गया तो तो हम कहीं के नहीं रहेंगे। हैदर,
जब तक निकाह का वक्त नहीं हो जाता, रूहान इसी कमरे में रहेगा बंद, और कोई भी इस दरवाजे को खोलने की जुर्रत नहीं करेगा।
हैदर, हैदर, अब आप अपने भाई का निकाह जबरदस्ती करवाएंगे? कैसी बातें कर रहे हैं आप?
जबरदस्ती करनी बहुत जरूरी है, क्योंकि मेरे बीवी के पागलपन ने और मेरे छोटे भाई की बदतमीजी ने मुझे मजबूर कर दिया है। तुमने मेरा दिल तोड़ा, रूहान ने मुझ पे हाथ उठाया, सब कबूल है मुझे, लेकिन रूहान की नादानी की वजह से किसी मासूम को मरते हुए मैं देख नहीं सकता।
हैदर, जिसे आप मासूम समझ रहे हैं ना, वो असल में बहुत बड़ी चालबाज है। आपके जज्बातों के साथ खेल रही है वो। हमारे खानदान वालों को मोहरा बनाकर अपना मकसद पूरा करना चाहती है।
कौन क्या चाहता है और कौन नहीं, मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता। Dua, अगर तुम्हारे दिल में जरा भी इज्जत मेरे लिए बाकी है तो मेरे पीछे मत आना।
कहाँ जा रहे हैं आप हैदर? मेरी बात सुनिए।
इस तमाशे से दूर, या एक नाफरमान बीवी ना हो और एक बदतमीज भाई ना हो।
नहीं हैदर, मैं आपको कहीं नहीं जाने दूंगी। आपको मेरी बात सुननी होगी। हैदर मेरी बात सुनिए, रुक जाइए, मुझे आपको बुरा। अम्मी, अम्मी, मुझे हैदर को वो राज बताने दीजिए। जख्म का इलाज ना किया जाए तो वो नासूर बन जाता है, और राज को जितना छुपाया जाए उतना गहरा होता जाता है। मैं आज उस राज से पर्दा उठा के रहूंगी।
नहीं, वो मेरा राज है, मेरे साथ ही मेरे कब्र में जाएगा। किसी को मुंह खोलने की इजाजत नहीं दूंगी मैं। तो भाइयों की मोहब्बत को दुश्मनी में तो तब्दील कर ही चुकी हो तुम। रूहान और गजल के निकाह को रोकने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही हो। अब मेरी औलाद को भी मुझसे छीनना चाहती हो तुम। मैं तुम्हें इस घर की खुशियों को आग लगाने नहीं दूंगी Dua.
नहीं अम्मी, आग मैं नहीं लगा रही हूँ।
मैं तो आग लगने से रोक रही हूँ जो इस घर को तबाह कर देगी। समझने की कोशिश कीजिए अम्मी, आपको इस वक्त जितनी गालियां देनी है आप मुझे दे लीजिए, लेकिन मेरा अल्लाह जानता है कि मैं जो कर रही हूँ वो क्यों कर रही हूँ। मगर आज मैं हैदर को वो राज बता के रहूंगी।
नहीं,
मुझे माफ कर दीजिए।
नहीं Dua, नहीं Dua, तुम ऐसा कुछ नहीं करो। काश मैं तुम्हें अपने हैदर के लिए ना चुनती Dua, काश मैं ये गलती ना करती। इतने अरसे तक एक अच्छी बहू, एक अच्छी बीवी होने का ढोंग रचाती रही तुम, आखिर तुम्हारा असली चेहरा तो सामने आ ही गया। कभी माफ नहीं करूंगी।
देखा मैंने Dua की क्या हालत कर दी है। अगर लौट के तुम मेरे खेमे में नहीं आती तो तुम अभी तक अपने बच्चों को, अपने शौहर को हमेशा के लिए खो बैठती और तुम्हारी हालत भी Dua जैसी हो जाती, ना घर की रहती ना घाट की। बस एक बात याद रखो गुल्लो बेगम, अगर इस बार तुमने मुझसे गद्दारी की तो मैं तुम्हारी जान ले लूंगी।
मुझे माफ कर देना मेरे मौला, मुझे माफ कर देना। मगर Dua चाहकर भी इस Gazal जैसी शैतान से जीत नहीं सकती, और Gazal का साथ देना मेरी मजबूरी है।
हैदर, हैदर, हैदर मेरी बात सुनिए। हैदर, आ!
अल्लाह की नेक बंदी को ऐसे जमीन पर पड़े देख बड़ा अफसोस हो रहा है। तुमने बहुत कोशिश की लेकिन तुम फिर भी हार गई Dua बेगम। जानती हो क्यों? क्योंकि तुम्हारा मुकाबला उससे हुआ था जिसकी किस्मत में हार लिखी नहीं है।
अरे दो बज भी गए, मुबारक हो, तुम्हारी बर्बादी की तारीख आ गई। मैंने सारी रस्में दो बार की हैं, सगाई भी, उपटन हल्दी भी, मेहंदी भी, मगर निकाह एक ही होगा। और शायद तुम्हें ये बताने की जरूरत तो नहीं है कि किसके साथ होगा।
औकात में रहो।
चिल्लाओ मत। देखो Dua, मैं बहुत खुश हूँ, मेरा मूड मत खराब करो। और सुनो, ऊपर वाला कमरा खाली है, तुम वहां जाओ, वहां पर बैठकर आराम से अपनी तकदीर पर आंसू बहाओ। हुँ?
मैं अभी हारी नहीं हूं, समझी? मैं हार नहीं मानूंगी। मेरे पास अब एक ही रास्ता बचा है, जिसके बाद हैदर, अम्मी, रूहान सब मुझसे मुझसे नाराज हो जाएंगे। पर मैं अपने घर को बर्बाद होने नहीं दे सकती, ऐसा नहीं होने दे सकती। और जहर को काटने के लिए जहर तो पीना पड़ता है।
किस मिट्टी का बना है तू? अपनी माशूका का निकाह मुझसे करवाना चाहता है। मेरी इस हालत का जिम्मेदार तू है हैदर। तुझे शर्म नहीं आई? अपने छोटे भाई की होने वाली बीवी के साथ नाजायज रिश्ता बनाया तूने।
है मेरे मौला, मैं आज तेरी दरगाह पर एक फरियाद लेकर आया हूँ, हो सके तो कबूल करना। मेरा भाई रूहान, उसे Gazal का गुनहगार होने से बचा देना, क्योंकि एक औरत की बद्दुआ जिंदगियां बर्बाद कर देती है। और हो सके तो रूहान को इस निकाह के लिए तैयार कर देना। Dua Dua को रूहान की अम्मी ने बहका दिया, उसे सही रास्ता दिखाना। मुझसे बात मत करो Dua, वरना गुस्से में मैं कुछ ऐसा कह जाऊंगा जिसका अफसोस मुझे उम्र भर होगा।
जिस नंबर पर आप पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं वो वर्तमान में कॉल प्राप्त नहीं कर रहा है।
हैदर फोन उठाइए, आपको अम्मी का राज बताना बेहद जरूरी है हैदर, वरना सब तबाह हो जाएगा।
कृपया कुछ समय बाद कोशिश करें।
फोन उठाइए।
आज तक जिंदगी का हर छोटा बड़ा फैसला मैंने आपकी मदद से लिया है। आज इतना बड़ा फैसला अकेले कैसे ले लूं? खुदा के लिए फोन उठाइए हैदर। या अली मदद कर, मदद कर मेरे खुदा, मदद कर।
अकेली रह जाओगी तुम, चीखोगी, चिल्लाओगी, लेकिन तुम्हारी मदद करने के लिए कोई नहीं आएगा। अपने शैतानी मंसूबे पे लगाम कस लो Dua, वरना तुम्हारा साया भी तुम्हारा साथ छोड़ देगा।
मुझे वो मंजूर है अम्मी, पर इस घर की बर्बादी कबूल नहीं है।
बस करो तुम, खुदा के लिए अब एक और लफ्ज नहीं। बड़ी बड़ी बातों के सिवा तुम्हें आता ही क्या है? एक माँ का दिल दुखाया है तुमने। अगर मेरी हाय लग गई ना Dua, तो तुम कहीं की नहीं रहोगी।
अम्मी मुझे समझने की कोशिश कीजिए आप।
तुम समझने की कोशिश करो Dua, जो लोग दूसरों का घर जलाने की ख्वाहिश रखते हैं उनका खुद का आशिया भी कभी महफूज नहीं रहता। एक गजल से बदला लेने की हसरत में तुम हम सबसे दुश्मनी क्यों लेना चाहती हो? गजल से उसकी खुशियां छीनने की तमन्ना तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ेगी Dua. गजल का निकाह तोड़ने की कोशिश में कहीं तुम हैदर को ही ना खो बैठो।
अम्मी आप ऐसा कैसे बोल सकती है? मैं आपकी Dua हूँ, आपने हमेशा मुझे दुआएं दी है। आज इस गजल के लिए आप मुझे बददुआ दे रही हैं।
इसी लायक हो तुम। मेरा राज हैदर को बताकर मेरी जिंदगी का सबसे गहरा घाव कुरेद कर मेरे बेटे को मुझसे छीनना चाहती हो तुम। रूहान और गजल का निकाह तोड़ना चाहती हो तुम। तुम्हें बददुआ ना दूं तो क्या करूं मैं Dua?
आखिरी बार इल्तिजा कर रही हूँ तुमसे Dua, एक माँ का दिल मत दुखाओ तुम, मेरी हाय मत लो तुम। कहीं ऐसा ना हो Dua कि रोने के लिए तुम्हारी आंखों में आंसू ही ना बचे। क्या क्या ख्वाब देखे थे मैंने, क्या क्या ख्वाहिशें की थी। तुम मेरा घर संवारोगी, मेरे हैदर का साथ दोगी, मेरे बुढ़ापे की लाठी बनोगी तुम। लेकिन तुमने तो मेरी सारी उम्मीदों का गला ही घोट दिया Dua. तुम्हें इस घर की बहू बनाकर लाना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। तुम्हें इस घर में लाकर मैं अपनी बर्बादी का सामान लेकर आई। मेरा भरोसा तोड़ने वाली एहसान फरामोश हो तुम। अल्लाह मियां तुम्हें जरूर सजा देंगे, अल्लाह मियां नहीं बख्शेंगे ये गुनाह। एक मां का दिल दुखाया है तुमने, मेरी हाय लगेगी तुम्हें। अल्लाह मियां तुम्हें कभी माफ नहीं करेंगे।
मैं आपकी Dua हूँ अम्मी, आप मुझे बददुआ कैसे दे सकती है? नहीं, मैं इस घर को बर्बाद करना नहीं चाहती, वो Gazal चाहती है। मैं, मैं तो बस उसे रोकना चाहती हूँ। कोई मुझ पे यकीन क्यों नहीं कर रहा है?
तुम्हारी खुशबू, तुम्हारा एहसास मेरे तन बदन को महका रहा है। तुम्हारे लिबास से, तुम्हारी खुशबू से तुम्हें महसूस करते करते थक चुकी हूँ हैदर। बस जल्द ही ये दूरी खत्म होने वाली है और फिर मेरी बाहों में सिर्फ तुम्हारी महक नहीं, तुम खुद होगे। और फिर मेरा घूंघट उठाकर मेरा नाम पुकारोगे और फिर मैं शर्मा के जवाब दूंगी, जी मियाँ। नहीं, मियाँ बहुत आउटडेटेड है। तो फिर शौहर? नहीं, ये भी अच्छा नहीं है। फिर सरताज, ये तो बिल्कुल भी नहीं।
क्या बुलाऊं अपने हॉट चॉकलेट को? सो जा Gazal, सो जा, अपने हैदर के ख्वाब आंखों में लेकर सो जा। कल बहुत बड़ा दिन है, कल बहुत बड़ा हंगामा होने वाला है। सब कुछ बहुत अच्छा है। बुरा लग रहा है तो वो है रूहान की बर्बादी। बेचारा उससे सच्चा प्यार करता था, मगर क्या करें, सच्चे आशिकों का अंजाम तो यही होता है, उन्हें उनकी महबूबा नहीं मिलती।
मेरे बरसों की इबादतों का सिला है आप राहत साहब। रूहान और Gazal के होने वाले निकाह की वजह से हम दोबारा करीब आए और Dua इसी रिश्ते को रोकना चाहती है। मैं उसे अपने मकसद में कभी कामयाब नहीं होने दूंगी। ए मेरे मौला, Gazal को इस घर की बहू बनाकर लाना यह आपने मुझे दिया हुआ मौका है मेरे गुनाह की माफी मांगने का। मैं इसे कभी ज़ाया नहीं होने दूंगी, चाहे जो हो जाए। मैं रूहान और Gazal का निकाह करा के रहूंगी।
अगर ये निकाह हो गया तो मेरा बेटा बर्बाद हो जाएगा। रूहान Gazal का निकाह रोक दे मेरे मालिक, रोक दे ये निकाह। Dua बड़ी नेक लड़की है, उसे वो गम सहने का हौसला दो जो वो Gazal उसे देने वाली है।
मेरे इस ब्लाउज की डोरी बांध दो हैदर।
हैदर, तूने मेरी Gazal को मुझसे क्यों छीना? ये तूने सही नहीं किया हैदर। क्यों किया ऐसा? क्या किया?
I love you Haider, I love you.
ये तुम्हें क्या हो गया Dua? तुम तो अम्मी से मुझसे ज्यादा मोहब्बत करती थी ना, फिर तुम्हें उनकी खुशियों का एहसास क्यों नहीं हो रहा? क्यों उनका हंसता हुआ चेहरा तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा? और उनकी उदासी की वजह क्यों बनना चाहती हो तुम? तुम भले ही ना देख पाओ, लेकिन मैं अनदेखा नहीं कर सकता। बरसों बाद हमें की दुनिया में खुशियां दोबारा लौटी हैं। मैं किसी को भी उन्हें छीनने नहीं दे सकता। तुमने इस घर को जोड़ के रखा था ना Dua, आज तुमने इस घर के टुकड़े टुकड़े कर दिए। अपनी दलीलें देना बंद कर, वरना मेरे मुंह से वो निकल जाएगा जिसका अफसोस हम दोनों को होगा। Dua,
खुदा के लिए मेरी बात सुन लीजिए हैदर, हैदर मेरी बात सुन।
हटो मेरे रास्ते से, हटो मेरे रास्ते से,
अगर ये निकाह हो गया तो तो हम कहीं के नहीं रहेंगे। कहाँ जा रहे हैं आप हैदर? मेरी बात सुनिए
इस तमाशे से दूर, चाहे नाफरमान बीवी ना हो।
हैदर, हैदर मेरी बात सुनिए हैदर।